हलो फ्रेंट सल्गम पूमाइटी चैनल तो फिर सार्माबात करने वाली रैनौल्ल खीगर के बारे में जो कि उसके ऑफिशियरी डेपिट से पहले ही डिवैल होगई है तो फ्रेंट्स यह जो रैनौल खीगर है वो 28 जनुरी को ऑफिशियरी डेपिट होने वाली है बन्दर की फ्रेंट जो नेक्स्ट विक है वो यह हमें ग्लोबली डेपिट होने वाली है तो फैसी यह जो न्यू कॉम्पक्ट एसीवी है उसके हमें कुछ टेस्ट हुल्स पोर्डेड इमेजिस मिले है जिसके उपर से हमारे पास कुछ डिटेल्स आई है इसके बारे में बात करने वाली हुँ तो फैस पोर्डेड इमेजिस के अंदर इसका जो फ्रेंट डिजाइन है वो रिवैल्ड हो गया है तो फैसका जो फ्रेंट प्रोफाइल है उसके अंदर हमें शाप एलडी लाइट रेश्टर देखने को मिलने वाला है जो कि हमें इसके अंदर हमें एक लाइट के साथ देखने को मिलने वाला है और इसके अंदर हमें ऐसी वी इसके अंदर हमें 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 और यो प्ररोडक्शन वरेलन है वो हमें कॉंसेट कार से यह फी सबीतना स्टाइजिन में सेजिने को मिलने वाला है और कियों सांग नीया में का निसान बैडनेट के ही सेम CMFOP्लस प्लेटफॉम पेज जेएकने को मिलने वाली है और फिर अगर में बात करूँ इसके इंजिन के बारे में तो फिर इसके अंडर हमें 1.0 लिटर नैशरली आइस पाइटेड और टर्बो पेट्रोल इंजिन ओप्शन देखने को मिलने वाला है और फिर इसके अंडर हमें 5-speed manual gearbox अज़र standard देखने को मिलने वाला है बट फिर तर्बो वैरियंट है उसके अंडर हमें CVT automatic transmission देखने को मिलने वाला है तो फिर इसके अंडर हमें automatic option भी देखने को मिलने वाला है तो फिर इसके अंडर हमें आज के लिए इतना है कि अजय को कि अजय को